कि अज़िए राम यह वन गमन मार्ग राजी लोचन मंदीर और लोगत रिशे का आस्रम है यह राजीम है यहां पर भगवान 14 वर्स पनवास के दावर नहीं यहां पर आए यहां पर रुके थे यहां पर लिखा श्री राम वन गमन मार्ग रुखनेटा प्रमाण मिलता है 14 वर्स पनवास के दौरा नहीं पर रुके थे जैसियारम बावजी ये जैसियारम एक कौन सा मंदिर कहलाता है स्यू मंदिर मधूरेश्वर महादेव मंदिर में तो नमस्कार हमारे यूटूब चैनल भक्तिनेचर टूरीजन फिर साब का स्वागत है ये लोमस रिसी का अस्रम है मित्रों लोमस रिशी कल पांजीवीद हैं जो दिर्घाइव हैं और कल्प के अंतर तक जीवी रहने का उनका प्रमान मिरता है कहते हैं कि ब्रह्मा का एक जीवन चक्रक खत्म होता है उनकी अइसी तुम्र है ये भगवान राम के श्री वً गमन मार्गतपत का ये मैप हमित्रों इस जरी है भगवान राम कहां कहां रुके थे उसका यहांपर व्यवरत दिया गए है ये राजीम वही जगा है लोमस रिसी आश्रों वही जगा बढ़ां पर भगवान राम 14 वर्स परनवास के दोरा ने आपर आये थे रुके थे ये पूर्ने धरा है अभी कुम्म का मेला चर रहा हमित्रो और ये लोमस रिसी का आत्रा में काफी भीड है हनमान जी राम जी और अनेक देवी देताओं को यहाँ पर रखा के है हनमान जी है जैशी राम कहेंगे हम ये है लोमस रिसी लोमस रिसी का मुख्य मंदिर है यहाँ पर भगवान लोमस रिसी जो है राम जीन को दर्सन देने आते हैं अब द्या से चल कर यहाँ पर छत्तिस गड़ में आते हैं तो लोमस रिसी कलपान जी भी माने जाते हैं और दिर्गाईू है यहाँ पर लिखाया कर पांजी महर्शी लोमस रिसी आस्रम राजिन यह महान अधी के तट पर इस्तित है मित्रो त्रेविनी संगम है पैरी संधू और महान अधी का संगम इस्तल है यह पर यह लोमस रिसी का अस्रम है यह धौम में रिसी है धौम में रिसी भी काफी गढ़ा इसंभी के और यह देखें भीड़को चेल कर हम मंदिर की ओर आप JE छैसयराम ओम नमस्हिवाई हरे एब में हरे आहरेदाम हरे डाम करण सुंह रहे हरे क्रिष्ण कृष्ण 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 हरे हरे ऐसे शुंखर हुले नाथ ए 6 जैसे मित्रु ये कुलेश्वर महादेव शिवलिंग का यह मंदिर है जो तिर्वी शंगम के बीच में इस्थित है यह पीपल का व्रिक्ष है जहां पर भगवार राम जानकी मा और लक्षमन भही यहां पर बैठा करते थी वन्मास के दौरान यह वही राजिम है जहां पर मा जानकी ही और पर लकश्चर के इस प्रcado मत्रेश्व शिवलिंग कुछ इस की तक व्यों पर गहीं है पथरों से बनाया गया है काफी मजबूत है यह देखिए और बार आता है तो पानी सोता कड़ जाता है सुबासुबा का समय है भीड काफी कम है और यह पत्थर है काफी मजबूत है साथवी से आठवी सतापदी के इस्वी के आसपास इस मंदिर के स्थापना बताया जाता है, इस मंदिर के निर्मान बताया जाता है, यह देखिए, और अलग-अलग जगह पर यहाँ पर सिधी बनाया गया है, बाड आता है तो यह डूप जाता है, यहाँ तक पानी उपर पत्थरों से बनाया गया है मंदिर का निर्मान काफी मजबूत पत्थर है यह देखिए राजीम त्रवेणी संग्म पर इसे था यहां मंदिर 37. нашего सतअब जी आस। बनाया गया है एदि आप राजीम आना चाहते हैं तो राजीम बस मार्क से जोड़ा हुआ है सभी तरफ से राजी माइए राजी में भगवान राजी रोचन का मंदिर है लोमा सरिश्ची का अफ्सरम है और यह माजान की द्वार स्थापित प्रेतर यूप कालीन 7000 वर्ष्पूरु का मंदिर आज भी स्थापित है तो बने दे हमारे विडियो में तब तक के लिए जैसे मित्रो कुलेश्वर महादेर शीवलिंग की दर्शन करने के बाद हम मामा भाचा मंदिर चले जाते हैं यह राजी लोचन भगवान राम के मंदिर के आसपास है यह मामा भाचा मंदिर की कहानी यह है कि जब भी बार के सिती आती है तो मामा भाचा साथ में नहीं आते और यह शीवलिंग की स्थापड नकी गई है यह त्रेता युक कालिनल साथ अजार वर्ष पुर्णा यह जगह है जहाँ भगवाण राम के चरन पड़े थे रगवर के वहां पर चरन पड़े थे यह lay तिस्तल आ है यह राजी Rabbi BETअ यहां पर विराजी तो उनका बिवर्वार्स बताएं यह ऐँ किया गयर है नकासि किया कि नकासि को सजाए गया है राजी लूय चन मंदिर को क्योंकि ऄप सजाए किया है चाहर रहे है और मेयला के समय में इस तरीकिए से सजाए जाता है राजी लोचन मंदिर को क्योंकि पंदरा दिन का मागी पुनいい मुला चलता है और कि मा आनकी का सवरूप यहां पर बताया है साटी साटी सताब्दी के अधोस यहां पर प्रणांप करते हैं नमस्कार करते हैं भगवान भिश्णू का प्रतीक है राजी लोचन उनको समर्पित है राजी हिए यह कुछ लिपी है जो यहां पर लिखा गया है और इस प्रकार से हम बाहर एक्जिट हो जाते हैं यहां पर भगवान जगननाथे हैं भगवान कृश्ण राम विश्णू का सवरूप है जगननाथ यह पीछे का सवरूप है मित्रों राजी लोचन मंदिर 7-8 सताबधी के आज पस इसे नल वंसी राजाओं इसका निर्मान करवाया था भगवान कृश्ण है यह उनका श्वरूप यहाँ यह मंदीर का भाग इस प्रकार से जगमत दिख लाय में यही राजीम का राजीर्व लोचन मंदीर है जहां पर भगवान राम विराजे हैं और यह त्रेविनी जंगम का वा भाग है जहां पर इस प्रकार से यहां पर आर्ती की जाती है आर्ती सजाया गया है तो बने रहे पाल्सवे मक्षतरा ने रोपाद्मिना व्यावतं माखने खालाम ओम्हाई खाणा सुर्वा लोग थाणा है ओम्हाई खालाम ओम्हुर्